Bollywood की अदाकारा sonam kapoor आजकल सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव हैं। आपको बता दें कि फिल्म इंडस्ट्री में सोनम का नाम उन अदाकाराओं में से है जो हर मुद्दे पर बेबाकी से अपनी राय रखती हैं। इसी बीच हाल ही में जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने पर भी सोनम ने अपना रिएक्शन दिया है, लेकिन वह अपने बयानों को लेकर सोशल मीडिया पर ट्रोलर्स के निशानों पर आ गई हैं। दरअसल सोनम ने एक इंटरव्यू में आर्टिकल 370 को लेकर कहा था कि इस मामले के बारे में उन्हें ज़्यादा जानकारी ही नहीं है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि पाकिस्तान से उनका और उनके परिवार का पुराना नाता है। एक सवाल का जवाब देते हुए सोनम ने कहा था कि ये देखकर बहुत दुख होता है कि कश्मीर की हालत कहां से कहां पहुंच गई है। कई दिनों से ट्रोल होने के बाद आखिरकार सोनम ने इस मामले पर अपनी चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने ट्वीट करके अपनी बात रखी है। सोनम ने एक ट्वीट करते हुए कहा है कि दोस्तों शांत हो जाओ, किसी की बातों को घुमाना, उसे गलत समझना यही दिखाता है कि आप कितने गलत हैं। आप वही सोचते हैं जो आप सोचना चाहते हैं, लेकिन इससे उस व्यक्ति पर फर्क नहीं पड़ता, बल्कि आप पर ही फर्क पड़ता है। इसलिए आत्मचिंतन करें और देखें कि आप कौन हैं, और उम्मीद है कि आपको नौकरी ज़रूर मिलेगी। दरअसल सोनम ये कहना चाह रही थी कि खाली बैठे लोग बेवजह उनकी बातों को घुमा फिराकर पेश कर रहे हैं, जिन्हें वो अपने काम से काम रखने की नसीहत दे रही हैं। SPN9 news के लिए मैं ब्रह्मांश यादव। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.